हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए प्रोजेक्ट कार्य लेके आए हैं और विशेष सामाजिक विज्ञान का प्रोजेक्ट कार्य है। और आपको ये प्रोजेक्ट कार्य कितने करना है, दो प्रोजेक्ट कार्य आपको पूर्ण करना है। प्रत्येक प्रोजेक्ट कार्य पे बीस बीस अंक है, ऐसे टोटल आपके चालीस अंक के प्रोजेक्ट कार्य होंगे। तो देखिए, चलिए ये और किस कक्षा के लिए ये आपकी क्लास कौन सी होगी, ये क्लास छठवीं एवं सातवीं के लिए है प्रोजेक्ट कार्य। और प्रत्येक प्रोजेक्ट पे कितने मार्क्स हैं आपके, बीस मार्क्स हैं। बीस बीस एंड कितने मार्क्स हो गए, ये आपके चालीस मार्क्स हो गए। तो इसलिए आपको प्रोजेक्ट कार्य करना अनिवार्य है। तो चलिए देखते हैं प्रोजेक्ट कार्य कैसे करते हैं। इसका पहला प्रश्न क्या कह रहा है, इसे देख लेते हैं हम। दिए गए निर्देश अनुसार जानकारी संकलित संकलित कीजिए व विवरण लिखिए। अ नंबर क्या कहा है इसमें, अपने ग्राम या शहर का इतिहास जानने के लिए स्थानीय स्तर पर चित्रों अथवा फोटोग्राफ का संलग्न करें, जैसे प्राचीन किला, इमारत, सार्वजनिक या इमारत या सार्वजनिक भवन, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च, पाठशाला, अस्पताल, पुस्तकालय, ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम भवन, नगर निगम भवन, तालाब, बावड़ी, कुआं आदि। तो ये क्या कह रहा है, ये निर्देश दिए गए हैं। इसमें क्या कह रहा है, अपने ग्राम या शहर का इतिहास जानने के लिए स्थानीय स्तर पर चित्रों अथवा फोटोग्राफ्स का संलग्न करें। कौन सी फोटोग्राफ्स ये यहाँ पे दी गई, इनका आपको संलग्न करना है। संलग्नित चित्रों को अपनी अभ्यास पुस्तिका में चिपकाएं और जो आपने चित्रों को जमा किए उन चित्रों को यहाँ पे चिपकाना है। चलिए देखिए, यहाँ पे हमने आपको कुछ चित्र चिपका के बताया। एक मंदिर हो गया, ये क्या हो गया आपका, एक भवन हो गया, पाठशाला है जो स्कूल है, ये हॉस्पिटल है, ये कुआं है। इस प्रकार से आपको चित्रों को संलग्न करना है। यहाँ पे जो भी चित्र दिए जैसे प्राचीन किला है, इमारत या सार्वजनिक भवन, मंदिर या मस्जिद या गुरुद्वारा या चर्च, पाठशाला, अस्पताल, पुस्तकालय, वाचनालय, ग्राम पंचायत, तो इनके आपको क्या करना है, इन चित्रों को आप जमा करना है और यहाँ पे चस्पा कर देना है। चलिए आगे देखते हैं। अब क्या दिया है यहाँ पे स नंबर, ये क्या हो गया आपका, अ हो गया। अ नंबर में क्या कहा था, ये चित्रों को जमा करना है और आपको यहाँ लिखना है। अब इसके बाद आपका ब नंबर हो गया। ये स नंबर में क्या दिया है, संकलित चित्रों के बारे में निम्न बिंदुओं पर विवरण दीजिए। जो संकलित किए गए चित्र हैं आपके ऊपर, उनके बारे में कुछ बिंदु उनके बारे में आपको लिखना है। क्या कह रहा है देख लीजिए, संकलित चित्रों के बारे में निम्न बिंदुओं पर विवरण विवरण अपने परिवार के सदस्यों अथवा आम आस पड़ोस के विद्यार्थियों तक पता कर लिखिए, वरिष्ठ जनों से पता कर लिखिए। प्रश्न क्या कहा है, संकलित चित्रों के बारे में जो चित्र आपने अभी जमा किए होंगे या जो चित्र जमा करेंगे उनके बारे में निम्न बिंदुओं पर विवरण अपने परिवार के सदस्यों अथवा आस पड़ोस के विद्यार्थियों तथा वरिष्ठ जनों से पता कर लिखिए। जैसे यहाँ पे दिया है, पहले कॉलम देखिए, निर्माण लगभग कितने वर्ष पूर्व हुआ। ये क्या है आपका, निर्माण लगभग कितने वर्ष पूर्व हुआ। फिर दूसरा का निर्माण किसके द्वारा कराया गया। तीसरा, निर्माण में कौन कौन सी सामग्री का उपयोग किया गया।
फिर अगला चौथे नंबर में वर्तमान उपयोग और पाँचवें में देखिए उनकी वर्तमान में देखभाल किसके द्वारा किया जाता है। आप थोड़ा धुंधला छपा हुआ है, इसे आप ध्यान से पढ़ लीजिए। क्या है ये, उनकी वर्तमान में देखभाल किसके द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से ये पाँच पॉइंट दिए, इनके आधार पे आपको लिखना है। जैसे हमने पहला चित्र किसका बताए थे, मंदिर। मंदिर को कितने वर्ष हो गए, दस वर्ष। निर्माण लगभग कितने वर्ष पूर्व का है, तो दस वर्ष पूर्व का है। फिर निर्माण किसके द्वारा कराया गया, तो उस मंदिर का निर्माण जो है ग्रामवासियों यानी गाँव के लोगों द्वारा कराया गया है। आप जो चित्र चस्पा करेंगे उसके बारे में यहाँ लिखना है। हमने मंदिर के बारे में बताया। फिर निर्माण में कौन कौन सी सामग्री उपयोग किया गया, तो देखिए निर्माण में क्या क्या उपयोग किया गया, ईंट, रेत, सीमेंट, लोहा। और वर्तमान में इसका उपयोग किसमें किया जाता है, मंदिर का उपयोग, तो आप सभी को मालूम है कि मंदिर का उपयोग किसमें किया जाता है, पूजा के लिए। तो यहाँ लिख देंगे पूजा के लिए। और इसकी वर्तमान में देखभाल किसके द्वारा किया जाता है, तो पुजारी एवं ग्रामीणों द्वारा। नेक्स्ट अगला देखिए सेकंड नंबर, सेकंड नंबर में स्कूल आ जाता है। हमने स्कूल का चित्र चस्पा किए हैं। स्कूल किसने किसके द्वारा, ग्राम पंचायत द्वारा बनवाया गया। और इसमें उपयुक्त प्रयोग की जाने वाली सामग्री क्या होगी, रेत, ईंट, सीमेंट, लोहा। और ये किसके उपयोग में आती है, बच्चों की पढ़ाई के लिए। और इसकी देखरेख किसके इसमें रहती है, शिक्षक एवं ग्राम पंचायत। इसी प्रकार किसका बता देंगे आप, अस्पताल का बता देंगे। देखिए ये अस्पताल है, कितने वर्ष से बनाया, पंद्रह वर्ष से। और किसके द्वारा बनवाया गया, सरपंच द्वारा। सीमेंट, इसमें जो उपयोग सामग्री सीमेंट, लोहा, रेत, ईंट। और ये किसके उपयोग आता है, बीमार व्यक्तियों के इलाज के लिए। और ये इसकी देखरेख कौन करता है, सरपंच एवं ग्रामवासी। इस प्रकार तीसरा नंबर फिर इसका कुआँ का बता देंगे, कुआँ कितने वर्ष पुरानी है, कब बनी थी, तो यहाँ पे लिख दी पचास वर्ष और सरपंच एवं पंचायत द्वारा। तो इस प्रकार से पांचों कॉलम की पूर्ति कर दिया आपने। तो इस प्रकार आपका यह प्रोजेक्ट कौन सा था, प्रोजेक्ट एक यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसी प्रकार आपका दूसरा प्रोजेक्ट देखते हैं हम। दूसरा प्रोजेक्ट में क्या दिया हुआ है पढ़ लीजिए। प्रोजेक्ट दो, ये थोड़ा धुंधला है, हम उसको वर्डों को पढ़ेंगे, उस आधार पर आपको समझ लेना। क्या दिया है, कृषि पर आधारित प्रोजेक्ट कार्य अपने माता पिता अभिभावकों के सहयोग से पूर्ण कीजिए। किस पे आधारित है, कृषि पे आधारित प्रोजेक्ट कार्य है जो अपने माता पिता अभिभावक के सहयोग से पूर्ण करना है। इसका नंबर एक पॉइंट क्या कह रहा है, ग्रीष्मकाल में कौन कौन से अनाजों का उत्पादन होता है। प्रश्न क्या है, ग्रीष्मकाल में कौन कौन से अनाजों का, यहाँ पे ग्रीष्मकाल में कौन कौन से अनाजों, अनाजों लिख दोगे, अनाजों का उत्पादन होता है। ये क्या है, होता है, उनके नाम लिखिए। तो आप उत्तर बताएंगे ग्रीष्मकाल में गेहूं, जौ, चना, आलू, तंबाकू, मसूर, सरसों और मटर, ये क्या है, मटर आदि का उत्पादन होता है।
फिर नंबर दो क्या कह रहा है, इन फसलों के उत्पादन हेतु भूमि की जुताई के लिए किन किन यंत्रों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो आप उत्तर बता देंगे, इन फसलों के उत्पादन हेतु भूमि जुताई के लिए हम कल्टीवेटर, रोटावेटर, ट्रैक्टर चलित पटेला, ट्रैक्टर चलित हल आदि यंत्रों का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे प्रश्न थोड़े धुंधले हैं, इसे समझ जाएंगे क्या लिखा है। ग्रीष्म काल में कौन कौन से अनाजों का उत्पादन होता है उनके नाम लिखिए। दूसरा प्रश्न क्या है, इन फसलों के उत्पादन हेतु भूमि की जुताई के लिए किन किन यंत्रों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। फिर अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीसरा देखिए। प्रश्न नंबर तीसरा क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर तीसरा कहा है, अच्छे बीजों का चयन किस प्रकार किया जाता है। अच्छे बीजों का चयन किस प्रकार किया जाता है, तो आप बता देंगे अच्छे बीजों का चयन निम्न से किया जाता है, निम्न प्रकार से किया जाता है। अच्छा बीज कीटों से मुक्त होना चाहिए, यानी जो अच्छा बीज होता है वो कैसा होना चाहिए, कीटों कीटों से मुक्त होना चाहिए। दूसरा, अच्छा बीज रोग मुक्त होना चाहिए। तीसरा, अच्छा बीज कंकड़ पत्थर धूल रहित होना चाहिए। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखिए, फसलों की सिंचाई हेतु निम्न किन किन जल स्रोतों का एवं संयंत्रों का समय उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो आप बता देंगे फसलों की सिंचाई हेतु निम्न जल स्रोतों और जल संयंत्रों का उपयोग किया जाता है। जल स्रोत हो गए कौन कौन से हो गए, नहर, नहरों से, नदियों से, कुओं से, तालाबों से। और जल संयंत्र हो गए कौन कौन से संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, तो ट्यूबवेल हो गया, बोरवेल हो गया, फव्वारा सिंचाई और बौछारी सिंचाई। इस प्रकार से चौथा पॉइंट कंप्लीट हुआ। इसके बाद पांचवा पॉइंट देखिए, फसल उत्पादन हेतु किन किन उर्वरकों का उपयोग किया जाता है। क्या कह रहा है, फसल उत्पादन हेतु किन किन उर्वरकों का उपयोग किया जाता है, तो आप बता देंगे फसल उत्पादन हेतु urea, ammonia sulphate, super phosphate, potash, NPK आदि उर्वरकों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट अगला पॉइंट देखिए, फसलों को कीट पतंगों से बचाव हेतु किन किन कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है, तो आप बता देंगे फसलों को कीट पतंगों से बचाव हेतु जैविक एजेंट तथा जैविक पेस्टिसाइड कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, इसका छठवां नंबर, फसलों की कटाई हेतु किन किन संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, तो आप बता देंगे फसलों की कटाई हेतु शक्ति चलित चालित यंत्रों का जैसे रीपर, हार्वेस्टर आदि द्वारा की जाती है। श्रमिकों द्वारा कटाई करने में हस्तचलित उपकरणों जैसे हंसिया का उपयोग किया जाता है। इसका आठवां पॉइंट देखिए, फसलों का सुरक्षित भंडारण किस प्रकार किया जाता है, तो आप बता देंगे फसलों का सुरक्षित भंडारण निम्न प्रकार से किया जाता है। भंडारण के पूर्व फसलों में नमी की मात्रा सुरक्षित करनी चाहिए। भंडारण से पहले या बाद में भंडारित कीटों से बचाव का भी प्रबंध करना चाहिए। भंडारण हेतु विभिन्न प्रकार या आकारों, किस्मों एवं सामग्री के बने पात्र प्रयोग किए जाने चाहिए। इस प्रकार से आपकी ये इसका आठवां या प्रोजेक्ट कार्य जो आपका कौन सा था, प्रोजेक्ट कार्य दो कंप्लीट हुए। तो ये आपका कौन सा विषय था, किसकी, सामाजिक विज्ञान। तो यहाँ सामाजिक विज्ञान के आपके दो प्रोजेक्ट कंप्लीट होते हैं और किस कक्षा के लिए, कक्षा छः और सात के लिए। यदि बच्चों आपको हमारे द्वारा जो प्रोजेक्ट बताया गया ये प्रोजेक्ट अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।